तो hello dear students and friends, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं army technical graduate course TGC 140 exam January 2025 batch के बारे में। आपको बता दें कि आर्मी अलग अलग प्रकार के recruitment को जारी करती है। ये आपका टीजीसी का recruitment है। और तो स्टूडेंट्स इसमें क्या होता है, टेक्निकल ग्रेजुएट कोर्स इसका नाम होता है कंप्लीट। और आपको बता दें कि इस पर्टिकुलर recruitment के रिगार्डिंग आपके एज लिमिट क्या मांगे गए हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, मेरिट बेस्ड आपके यहाँ पे होने वाले हैं या फिर इसमें मेरिट के साथ साथ आपको इंटरव्यू देना होगा, क्या करना होगा, तमाम जानकारी को दी जाएगी। salary आपको कितनी मिलेगी, यहाँ पे काम क्या करना होगा, सिलेक्शन कैसे होगा और आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन में कौन कौन स्टूडेंट्स यहाँ पे इसके लिए एलिजिबल माने जाएंगे और इसके रिगार्डिंग आपको salary क्या दी जाएगी, तमाम जानकारी को दी जाएगी। तो वीडियो को बने रहिएगा और कंप्लीट वीडियो को वॉच कीजिएगा। यदि कोई डाउट होगा तो हमसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बिल्कुल पूछ सकते हैं स्टूडेंट्स। और आप सभी दोस्तों भाइयों से यह भी अपील रहेगा कि वीडियोस अच्छा लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। तो स्टूडेंट्स आपका ये official notification है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो आपको फॉर्म भरने का जो डेट है वो 10 अप्रैल 2024 से लेकर आपका 9 मई 2024 तक इस फॉर्म को भरा जाएगा। इसी डेट के बीच अपने फॉर्म को आपको भर लेना है। आगे बात करते हैं यहाँ पे स्टूडेंट्स आपके जो notification है उसके बारे में थोड़ा डिटेल देने का प्रयास करेंगे। यह आपका 140 आपका टीजीसी recruitment है इंडियन आर्मी के द्वारा। इसको फॉर्म भरने के लिए सिंपल आपका जो एज लिमिट मांगा गया है वो देखेंगे तो 20 से 27 ईयर का एज लिमिट मांगा गया है आपका। और जो आपका एक पाँच एक जनवरी दो हज़ार चौबीस, दो, सॉरी, दो हज़ार पच्चीस तक आपका जो एज है वो 20 से लेकर 27 ईयर के बीच में रहना चाहिए, ठीक है। ए, कहने का मतलब है कि आपका यहाँ से इस डेट से आपका मिनिमम एज जो होगा आपका, देखिए समझिएगा कि आपका जो एज है वो 2 जैन 1998 से लेकर 1 जैन 2005 के बीच में आपका एज होना चाहिए। यानी इस पर्टिकुलर डेट के बीच में यदि आपका एज लाई करता है डेट ऑफ बर्थ, तो आप इसके लिए एलिजिबल माने जाएंगे। स्टूडेंट्स ध्यान से सुनिएगा, आपका मिनिमम एज 20 और मैक्सिमम एज 27 होना चाहिए और 2 जैन 1998 से लेकर 1 जैन 2005 के बीच में आपका जो एज है वो जो डेट ऑफ बर्थ है डीओबी वो आपका लाई करना चाहिए। यहाँ पे स्टूडेंट्स कौन कौन स्टूडेंट्स भर सकते हैं, तो इसके लिए आप अगर फाइनल ईयर में हैं अपने डिग्री के तो भी आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं, या फिर आप अगर पास आउट स्टूडेंट्स हैं तब भी आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं। ध्यान से सुनिएगा, आपका जो भी डिग्री होगा वो एक जैन एक जैन 2025 तक आपके सारे डिग्री के फाइनल सेमेस्टर और कह सकते हैं ऑल सेमेस्टर के और प्रत्येक ईयर के आपके रिजल्ट आ जाना चाहिए इंक्लूडिंग प्रोविजनल के साथ, तभी आपको यहाँ पे एलिजिबल माना जाएगा इस पर्टिकुलर फॉर्म के लिए। अगर आपको फाइनल ईयर में है, अगर आपको लगता है कि नहीं मेरा जो डेट रिजल्ट है वो 1 जैन 2025 तक आ जाएगा, तो आप इसके लिए बिल्कुल भर सकते हैं और बिल्कुल भरिए इसको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे बात करते हैं आपका वैकेंसी के बारे में। तो अलग अलग प्रकार के यहाँ पे वैकेंसी है स्टूडेंट्स, अगर ध्यान से देखेंगे तो अगर ध्यान से देखते हैं यहाँ पे वैकेंसी जो है सबसे पहले सिविल के रिगार्डिंग वैकेंसी है, जिसमें कि civil building construction and technology के इन पार्टिकुलर आपके जो भी इसमें से कोई भी इक्विवेलेंट कोई भी डिग्री है आपके पास तो इसके लिए एलिजिबल माने जाएंगे। इसके रिगार्डिंग 7 सीट है और सिविल इंजीनियरिंग है या फिर सिविल इंजीनियरिंग स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग अलग से है, बिल्डिंग इंजीनियरिंग एंड कंस्ट्रक्शन। आप सिविल इंजीनियरिंग के रिगार्डिंग अगर इसमें से कोई भी पर्टिकुलर डिग्री को किए हुए हैं, स्ट्रीम से किए हुए हैं आपने इंजीनियरिंग डिग्री को, तो आप इसके लिए भर सकते हैं। उसी प्रकार से कंप्यूटर साइंस के यहाँ पे स्टूडेंट्स के लिए है, इसमें भी 7 वैकेंसी है। टोटल देखेंगे यहाँ पे तो जिस भी यहाँ पे कंप्यूटर साइंस की डिग्री में आपने अपना डिग्री प्राप्त किया है उसके लिए आप यहाँ पे एलिजिबल होंगे। जैसे कि अगर कंप्यूटर साइंस में अगर कंप्यूटर इंजीनियरिंग किया हो, कंप्यूटर साइंस किया हो, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी हो। देखिए, क्योंकि डिग्री का नाम अलग अलग स्ट्रीम में अलग अलग हो जाते हैं, तो अलग अलग अगर नाम है तो उसके रिगार्डिंग अलग अलग नाम से यहाँ दर्शा भी दिए गए हैं, ताकि आप किसी भी नाम से अगर अपने डिग्री को प्राप्त किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। उसी प्रकार से इलेक्ट्रिकल वाले भी यहाँ पे देख पाएंगे तीन सीट है उसके रिगार्डिंग, और इलेक्ट्रॉनिक्स वाले का भी सीट है यहाँ पे। फिर इस प्रकार से मैकेनिकल को देख पाएंगे तो मैकेनिकल में यहाँ पे अगर देखेंगे तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग जो नॉर्मल सभी लोग करते हैं, फिर मैकेनिकल में मेकाट्रॉनिक्स भी होते हैं वो भी एलिजिबल होंगे, फिर मैकेनिकल एंड ऑटोमेशन इंजीनियरिंग भी एलिजिबल होंगे। तो इसी प्रकार से सारे जो डिग्री होंगे मैकेनिकल के रिगार्डिंग वो यहाँ पे दर्शा दिए गए हैं। उसके रिगार्डिंग में सीट्स देखेंगे यहाँ पे सात सीट है। तो इस प्रकार से टोटल यहाँ पे थर्टी सीट पर वैकेंसी को निकाला गया है। ये ऑफिसर लेवल का पोस्ट है, इसका से वैकेंसी भी कम है। इस बार थोड़ा सा कम वैकेंसी है, पिछले बार थोड़ा सा इससे ज़्यादा वैकेंसी रहता था। ज़्यादा का मतलब ये तीस है तो इसका मतलब नहीं कि पिछले साल आपका पाँच सौ वैकेंसी था, ऐसा नहीं होता है। तीस रहता था पिछले बार आपका या तो सत्तर रहेगा, पचहत्तर रहता था, पैंतालीस रहता था, इस प्रकार से वैकेंसी आपका लगभग आता जाता रहता है, ठीक है, कभी कम कभी ज़्यादा। आप यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे अगर यहाँ पे आपका जो अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कि selection process जो होगा वो कैसे रहने वाला है आपका, इसको समझ लेते हैं। फिर आपको यहाँ पे बताएंगे कि यहाँ पे अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो क्या ये आपको यहाँ पे शॉर्ट सर्विस कमीशन दिया जाएगा या फिर परमानेंट कमीशन के तौर पर रखा जाएगा, यानी ये जो नौकरी होगा आपको यहाँ परमानेंट रहने वाला है या फिर आपका फिफ्टीन ट्वेंटी ईयर का जो होता है वह रहने वाला है। तो उसके लिए हम बाद में बताएंगे, पहले समझ लेते हैं selection process को। selection process में सिंपल आपके यहाँ पे सबसे पहले एप्लीकेशन का शॉर्ट लिस्टिंग होगा। ये एप्लीकेशन का शॉर्ट लिस्टिंग आपके बीटेक के या फिर आपके डिग्री के कह सकते हैं कि मार्कशीट को देखते हुए ध्यान में रखा जाएगा, यानी आपके मार्क्स जितने रहेंगे उसके आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा, शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट होंगे उनको एसएसबी इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ये एसएसबी इंटरव्यू जो होता है सर्विस सिलेक्शन बोर्ड के द्वारा लिया जाता है। ये एसएसबी इंटरव्यू में आपके अलग अलग प्रकार के यहाँ पे विभिन्न प्रकार के टास्क करवाए जाते हैं और उसमें आपका पर्सनल इंटरव्यू भी करवाया जाता है। ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे आपके इंटरव्यू में स्टूडेंट्स दो स्टेज में इंटरव्यू होंगे। पहला स्टेज में आपका अगर जो भी स्टूडेंट्स निकल जाते हैं उनको स्टेज टू के लिए रखा जाएगा और जो स्टूडेंट्स पहले स्टेज में स्टेज नहीं निकाल पाते हैं तो उनको पहले स्टेज के दिन सेम डे ही उनको लौटा दिया जाएगा। बात करते हैं स्टेज वन निकलने के बाद आपका जो स्टेज टू होगा उसके बाद कह सकते हैं कि चार दिन का स्टेज टू रहेगा, यानी कहने का मतलब टोटल जो आपका पाँच दिन का ये एसएसबी का इंटरव्यू रहता है और इसी इस इंटरव्यू के मार्क्स के बेसिस पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन लिया जाएगा। क्योंकि पहले जब आपका शॉर्ट लिस्टिंग हो गया तो शॉर्ट लिस्टिंग के बाद जो एसएसबी में आपने मार्क्स ऑब्टेन किया उस मार्क्स के बेसिस पे आपका यहाँ पे क्या किया जाएगा, मेरिट बनाकर सिलेक्शन आपका किया जाएगा। मेरिट में यदि आपका नाम आ जाएगा तो आप इसके लिए सेलेक्ट हो जाएंगे। मेडिकल इसके बाद एग्जामिनेशन होगा आपका सिलेक्शन के बाद, जो कि सिलेक्शन होने के बाद होगा। मेडिकल में भी सारे और ऑल चीज़ों को थोड़ली चेकअप किया जाएगा। अब हम बात करने वाले हैं यहाँ पे सिंपल आपका यहाँ पे सर्विस जो होगा वो किस प्रकार का रहने वाला है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आपको जो कमीशन मिलेगा जब आप ट्रेनिंग के दौरान रहेंगे तो वहाँ पे आपको शॉर्ट सर्विस कमीशन के तौर पर रखा जाएगा और कह सकते हैं सिर्फ आपको जो कह सकते हैं आपका जब ट्रेनिंग रहेगा तो उस समय आपको फुल पे नहीं दिया जाएगा और आपको सिर्फ जो ट्रेनिंग के दौरान जो पेमेंट मिलती है वही सिर्फ आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। लेकिन जैसे ही आपका ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा तो आपको परमानेंट कमीशन ग्रांट किया जाएगा और आपको इंडियन आर्मी में एज ए लेफ्टिनेंट के पोस्ट पर आपको रखा जाएगा, ठीक है। यहाँ पे बात करते हैं यहाँ पे ट्रेनिंग में तो ट्रेनिंग आपका बारह मंथ का रहने वाला है और ट्रेनिंग का जो कह सकते हैं कि पैसा है वो आपको लगभग छप्पन हज़ार के आसपास salary मिलेगा, जो कि हम आपको आगे बताएंगे। और अगर आप बीच में ट्रेनिंग छोड़ के चले जाते हैं तो जितने भी आपका जिन दिन आप ट्रेनिंग किए होंगे उन सारे दिनों को जोड़ते हुए आपको प्रत्येक सप्ताह का सोलह हज़ार दो सौ साठ रुपये का आपको एज ए पेनाल्टी भरना पड़ेगा पर वीक के लिए। अगर आप दस वीक के दस वीक के बाद ट्रेनिंग छोड़ के चले जाते हैं तो दस वीक से आपका सोलह हज़ार दो सौ साठ रुपया गुने दस करके आप जितना रुपया होगा वो आपको I M A को भरना पड़ेगा। इसके साथ साथ आपको जो टैक्स होता है वो भी उसको साथ आपको वहाँ पे करना पड़ेगा। लेकिन आमतौर पर स्टूडेंट नहीं छोड़ते हैं, जिनके लिए यह मुश्किल होता है वही छोड़कर जाते हैं। बात करते हैं यहाँ पे स्टूडेंट्स आपके जो जब आप एज ए ट्रेनी रहेंगे उस समय आपको salary कितना मिलेगा, तो आपको जब आप कैडेट रहेंगे तो उस समय आपका फिक्स स्टाइपेंड जो रहेगा वो छप्पन हज़ार के आसपास रहने वाला है। और जैसे ही आपका ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा तो आपको एज ए लेफ्टिनेंट पोस्ट पर रखा जाएगा, जिसका कि लेवल टेन का salary होगा, जो कि छप्पन हज़ार से लेकर एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ के बीच में रहता है। चलिए स्टूडेंट्स, अगर आप देखेंगे यहाँ पे प्रमोशन क्राइटेरिया के बारे में तो आप यहाँ से देख सकते हैं, पहले एज ए लेफ्टिनेंट रखा जाएगा, फिर आपको कैप्टन रखा जाए, कैप्टन बना दिया जाएगा, जो कि आपका दो ईयर का रहने वाला है। मतलब कमीशन, यानी जब आप जॉब करेंगे आपका लेफ्टिनेंट के पोस्ट पर चले जाएंगे, उसके दो साल के बाद आपको कैप्टन बनाया जाएगा, फिर उसके लगभग छः साल के बाद आपको मेजर बना दिया जाएगा, फिर तेरह साल के बाद आपको लेफ्टिनेंट कर्नल बनाया जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या होगा स्टूडेंट्स, अगर आप देखेंगे तो सारे आपके पोस्ट जो है वो आपको यहाँ पे दर्शा दिए गए हैं और पोस्ट वाइज यहाँ पे salary भी है वो दर्शा दिए गए हैं, जो कि आप खुद से भी पढ़ सकते हैं। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे बात करते हैं, इन सारे सारे चीज़ों होने के बाद आपको बहुत सारे अलग अलग प्रकार के अलाउंसेस भी दिए जाते हैं, जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं। ये भी एक अलाउंसेस ही आपका, यहाँ पे अलाउंसेस है जो कि फ्लाइंग अलाउंस ये सब चीज़ होते हैं। फिर आपको यूनिफॉर्म अलाउंस दिया जाता है पर ईयर का ट्वेंटी थाउजेंड का, फिर राशन आपको दिया जाता है और फिर आपको ट्रांसपोर्ट अलाउंस भी दिए जाते हैं यहाँ पे। फिर आपको तमाम प्रकार के अलाउंस होंगे, जैसे कि चाइल्ड आपके एजुकेशन अलाउंस होते हैं, आपका होटल सब्सिडी अलाउंस होता है, तमाम चीज़ें अलाउंस आपको यहाँ पे दी जाएगी, जो कि आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा और देखने को भी मिल रहा होगा। तो शायद आपको सभी चीज़ें यहाँ पे समझ में आ गई आ गई होगी। आपका जो लेफ्टिनेंट का जनरली काम क्या होता है, उनके उनके साथ उनके कमांड होते हैं, बहुत सारे उनके ग्रुप होते हैं और उनको आपको कमांड करना पड़ता है, ठीक है। आपके अंदर में हो सकते हैं डेढ़ सौ आपके पीपल हो, नहीं डेढ़ सौ आपके जूनियर कैडेट्स हो आपके, उन सभी चीज़ों को आपको कमांड करना पड़ता है, उनको तरीके से सिखाना बताना, सभी चीज़ आपको वहाँ पे करना होता है, ठीक है। बहुत ही प्रेस्टिजियस जॉब होता है, जो कि आपको पहले से पता होगा। तो रखते हैं इस वीडियो को, सभी तमाम जानकारी आपको मिल गई होगी। अगर कोई कोई भी जानकारी छूट गई होगी या फिर कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बिल्कुल पूछ सकते हैं। Thanks for watching.